साथियों नमस्कार, बाल मास्टर दीपक चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं आपका साथी deepak singh rajpoot। साथियों, इस वीडियो में हम बात करेंगे क्रिया गतिविधि आधारित शिक्षण की, जो कि आपके डीएलएड प्रथम सेमेस्टर के सेकंड पेपर का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। यह आपके UP TET, REET, H TET, super TET में भी काम में आएगा, इसलिए आप इसको ध्यान से सुनें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आइए शुरुआत करते हैं। साथियों, क्रियापरक गतिविधि का हम अर्थ की बात करते हैं तो साथियों क्रियापरक विधि का अर्थ है छात्र का अपनी स्वयं की क्रिया के द्वारा ज्ञान प्राप्त करना। क्या है? छात्र का अपनी स्वयं की क्रिया के द्वारा ज्ञान प्राप्त करना। छात्र की क्रिया से तात्पर्य है कि जिस क्रिया को छात्र किसी उद्देश्य से पूर्ण करता है उसको पूर्ण करने में उसका शरीर और मस्तिष्क दोनों ही क्रियाशील रहते हैं। किसमें? क्रियापरक गतिविधि में। यदि हम इस हिसाब से देखे जाए तो छात्र की क्रियाओं को हम दो भागों में बांट सकते हैं। किस किस में? शारीरिक और मानसिक। और साथियों आत्मक्रिया एवं आत्मा व्यक्ति इसके प्रमुख अंग माने जाते हैं। और उन सभी क्रियाओं के द्वारा जिनमें बच्चे रुचिपूर्वक, जिज्ञासा, कौतूहल, लगन तथा मनोयोग से सक्रिय रहकर करते हुए सक्रिय रहकर कार्य करते हुए सीखते हैं, वह गतिविधि कहलाती है। गतिविधि से तात्पर्य उन सभी क्रियाओं से है जिनकी सहायता से शिक्षक के द्वारा विषय वस्तु को कक्षा में रोचक एवं प्रभावी ढंग से प्रस्तुत किया जाए तथा बच्चे उसमें रुचि लें। यदि हम इसकी परिभाषा की बात करें तो एक विद्वान है जिनका नाम है साथियों सोइन चेक। क्या नाम है? सोइन चेक। यह कहते हैं क्रियापरक विधि का प्रयोग उस समय किया जाता है जब किसी विषय के शिक्षण में लक्ष्यों को आगे बढ़ाने के लिए छात्रों के द्वारा किसी प्रकार की क्रिया की जाती है। क्या कहते हैं सोइन चेक? क्रियापरक विधि का प्रयोग उस समय किया जाता है जब किसी विषय के शिक्षण में लक्ष्यों को आगे बढ़ाने के लिए छात्रों के द्वारा किसी प्रकार की क्रिया की जाती है। यदि हम साथियों क्रियापरक गतिविधि के उद्देश्यों की बात करें कि इसके उद्देश्य क्या हैं, तो यह है कि कक्षा में गतिविधि आधारित शिक्षण का प्रयोग करना, शैक्षिक गतिविधि से परिचित कराना और गतिविधियों के द्वारा अनेक दक्षताओं का विकास करना, शिक्षण को रोचक एवं प्रभावी बनाना तथा उसको सरल बनाना और खेल खेल में सिखाना, बच्चों की रुचियों और उनकी मनोवृत्तियों को समझते हुए शिक्षण कार्य करना और कक्षा में कक्षा को अच्छे से संचालन में सहायक या सहायता देना और बच्चों में सक्रियता का विकास करना, ये सब क्या है? क्रिया गतिविधि आधारित शिक्षण के उद्देश्य हैं।
यदि हम इसकी आगे बात करें तो साथियों जो इसमें गतिविधि होती है इसका हम श्रेणीकरण करें तो इसको हम मुख्य रूप से तीन भागों में बांटते हैं। किस किसमें? शारीरिक गतिविधि, मानसिक गतिविधि और शारीरिक एवं मानसिक दोनों। यदि हम शारीरिक की बात करें तो कदम ताल, पीटी करना, हाथ ऊपर नीचे करना, उछल कूद करना, ये सब किसमें आते हैं? शारीरिक गतिविधि, जिसमें आप सिर्फ शरीर का ही प्रयोग करते हैं, जिसमें आपको मानसिक गतिविधि नहीं करनी होती। ये किसकी बात होगी? शारीरिक गतिविधि की। यदि आप मानसिक गतिविधि की बात करेंगे तो इसमें आएगा साथियों आपका चिंतन करना, मनन, तर्क करना, वार्तालाप करना, पहेली पूछना, पहेलियों को बुझाना, लेखन करना, भाषण देना, ये सब किसमें आएंगे आपके? मानसिक गतिविधि में। और कुछ ऐसी भी गतिविधियां होती हैं जिसमें आपका शारीरिक एवं मानसिक दोनों प्रकार की गतिविधि होती है, जैसे पशु पक्षी का नाम लेते हुए आगे या पीछे कूदना, ठीक है। जैसे हम बात करें साथियों गतिविधि कैसी होती है, जैसे आपने सुना होगा ताली दो भाई ताली दो, ताली दो भाई ताली दो, आगे आगे ताली दो, पीछे पीछे ताली दो, बाएं बाएं ताली दो, दाएं दाएं ताली दो, ऊपर ऊपर ताली दो, नीचे नीचे ताली दो, ये सब क्या है? गतिविधि है, है ना। तो आप ताली आगे पीछे करते हुए, बाएं दाएं करते हुए आप कह भी रहे हो और शरीर शारीरिक क्रिया भी कर रहे हो, सब क्या है? मानसिक गतिविधि और शारीरिक गतिविधि इसमें दोनों हो गई। जैसे आप खेलते होंगे साथियों चिड़िया और है ना, कौआ उड़ या बाघ बैठ, ये सब क्या है? इससे आपको क्या हो, क्या होता है साथियों? पशु पक्षियों का ज्ञान भी होता है और आपकी शारीरिक और मानसिक गतिविधि भी होती है। यदि हम आगे बात करें तो साथियों जो आपका अभिनय करना है, क्या अभिनय, अभिनय हुआ, नाटक हुआ और आपका हाव भाव हुए, कविता का सुनाना हुआ या पढ़ना हुआ, नाटक करना हुआ, घूमना हुआ, अवलोकन करना हुआ और प्रोजेक्ट कार्य, ये सब क्या है? क्रिया गतिविधि में ही ये सब आते हैं। यदि हम इनकी बात करें कि क्रिया गतिविधि से क्या-क्या होता है, क्या-क्या लाभ हैं, तो साथियों इससे क्या होता है कि शारीरिक क्षमता का विकास होता है। क्या होता है? शारीरिक क्षमता का विकास होता है और आगे पीछे ऊपर नीचे का ज्ञान होता है, दिशाओं का भी ज्ञान होता है। दिशाओं क्या मतलब दाएं कहाँ होता है, बाएं कहाँ होता है, इस सब का ज्ञान होता है। और गिनती के बढ़ते और उतरते क्रम का भी ज्ञान होता है और जोड़ और घटाने का भी ज्ञान होता है इसमें। और बालक सक्रिय रहते हैं इसलिए उनकी सक्रियता का भी विकास होता है। और जब आप कहते हैं तोता उड़, मैना उड़, कौआ उड़, तो इससे क्या होता है? पशु पक्षियों के नाम का भी ज्ञान होता है और उड़ने वाले पक्षी कौन से हैं और नहीं उड़ने वाले पक्षी कौन से हैं, इन सब का भी आपको ज्ञान होता है। और मुख्य बात क्या है इसमें साथियों कि आपको तथ्यों की और नामों की जानकारी होती है। यदि हम इसकी बात करें, आगे बात करें तो साथियों आपको कुछ बातें ध्यान रखनी है। किसमें? क्रिया गतिविधि आधारित शिक्षण में जो आपको ध्यान रखना है वो यह रखना है कि जो साथियों गतिविधि में भाग लेने के अवसर की बात की जाए तो ये अवसर सबको मिलना चाहिए, है ना। क्लास के सभी बच्चों को इस गतिविधि में अवसर मिले और बच्चों में किसी प्रकार का भय ना हो, है ना। बच्चों में किसी प्रकार का डर ना हो और जो गतिविधि आप करने जा रहे हैं वो कैसी हो, रुचिकर हो। आपको क्या ध्यान रखना है कि बच्चों को डर ना लगे उस गतिविधि से और वो रुचिकर हो। साथियों, गतिविधि बच्चों में प्रतिस्पर्धा की भावना उत्पन्न करने वाली हो, है ना, कि हमें इनसे आगे निकलना है। और गतिविधि बच्चों के अंदर कैसी हो, जिज्ञासा उत्पन्न करने वाली हो। बेसिक गतिविधि कराएँ जिससे बच्चों को जिज्ञासा हो या जानने की इच्छा हो। और बच्चों को केवल शारीरिक यानी उछल कूद ही ना हो, ऐसा गतिविधि कराएँ जिसमें उनका मानसिक अभ्यास भी हो, है ना। और साथियों, गतिविधियों के नियम कैसे होने चाहिए, लचीले हों तथा उनमें हम समय समय पर बदलाव कर सकें, ऐसे नियम बनाने चाहिए। तो ये सब क्या थे, ध्यान रखने वाली बातें थीं। यदि हम इसकी आगे बात करें गतिविधि आधारित शिक्षण की विशेषताओं की, तो साथियों यह विधि छात्रों को स्वयं करके सीखने का अवसर देती है। इसकी विशेषता है क्या है, छात्र को स्वयं करके सीखने की अवसर देती है। और साथियों यह बाल केंद्रित शिक्षण विधि है, है ना। यह शिक्षक केंद्रित ना होकर कैसी है, बाल केंद्रित है। यह विधि छात्रों को अनेक वस्तुओं को बनाने की ट्रेनिंग देती है, है ना, जिससे उनमें बालकों में क्या होती है, व्यावसायिक कुशलता बढ़ती है। यह विधि पाठ्य पुस्तकों को महत्व ना देकर वस्तुओं के संग्रह, पर्यटन, अवलोकन और परीक्षण को महत्व देती है। साथ ही उससे क्या होता है, जब छात्र स्वयं करके सीखता है या उसको अवसर मिलता है तो छात्रों की ज्ञान में क्या होती है, वृद्धि होती है। तो ये सब इसकी क्या थी साथियों, विशेषताएँ। तो साथियों इस वीडियो में हमने जो बात की वो किसकी की, क्रिया आधारित गतिविधि शिक्षण की। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएँ और साथ ही इसको आप ज़रूर बार बार ज़रूर देखें, क्योंकि यह यही यही समय होता है जहां आप सीखते जाते हैं, जो आपके Super tet, UP TET में नॉलेज काम में आता है। तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी बताएं कि यहाँ पे आपको डीएलएड से संबंधित सभी विषय कवर किए जा रहे हैं। और आप टेलीग्राम को ज्वाइन करना ना भूलें और फेसबुक पेज को भी आप लाइक करें। और साथ ही मैं किसी भी वीडियो मैं इसकी लिंक दूंगा, किसकी पीडीएफ की, जो मैं पीडीएफ आपको पढ़ा रहा हूँ, तो हर वीडियो देखें, किसी किसी वीडियो में मैं दे दूँ ये पता नहीं है ना मैं बताऊँगा। तो यह आपका काम है कि हर वीडियो को देखें और उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक को देखें, आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। तो मैं deepak singh rajpoot आपसे विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।